ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शुभ्रा भट्टाचार्य। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। अंबिकापुर और निजामुद्दीन के बीच 14 जुलाई से शुरू होगी विशेष ट्रेन। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से करेंगे शुभारंभ। भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक आज भिलाई नगर में आयोजित की जा रही है। वरिष्ठ नेता हो रहे हैं शामिल। अंबिकापुर में आज सुबह महसूस किए गए भूकंप के हल्के झटके, किसी तरह की जनहानि की खबर नहीं। और बस्तर संभाग में भारी बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर, सुकमा के दोरनापाल जगरगुंडा मार्ग पर आवागमन प्रभावित। अब समाचार विस्तार से। अंबिकापुर और निजामुद्दीन के बीच आगामी 14 जुलाई से विशेष ट्रेन शुरू होने जा रही है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव नई दिल्ली स्थित रेल भवन से सुबह 10 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस ट्रेन का शुभारंभ करेंगे। इस मौके पर अंबिकापुर रेलवे स्टेशन में भी कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। अंबिकापुर और निजामुद्दीन स्टेशन के बीच ये विशेष ट्रेन इस इलाके के यात्रियों की मांग पर शुरू की जा रही है। अमरनाथ यात्रा आज सुबह से फिर से शुरू कर दी गई है। इसे अमरनाथ गुफा के पास बादल फटने के बाद स्थगित कर दिया गया था। श्रद्धालुओं को अभी पहलगाम के रास्ते ही यात्रा के लिए भेजा जा रहा है। बालतल मार्ग से यात्रा अभी शुरू नहीं हुई है। हालांकि हेलीकॉप्टर सेवा बालतल और पहलगाम दोनों रास्तों पर उपलब्ध है। भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक आज भिलाई नगर में आयोजित की जा रही है। इसमें पार्टी की प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी, सह संगठन प्रभारी नितिन नबीन, केंद्रीय राज्य मंत्री रेणुका सिंह, पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक सहित पार्टी के विधायक, प्रदेश पदाधिकारी, संभागीय प्रभारी और जिला अध्यक्ष शामिल हो रहे हैं। इस बीच आज भिलाई में एक पत्रकारवार्ता को संबोधित करते हुए बिहार के पथ निर्माण मंत्री और भाजपा के प्रदेश संगठन सह प्रभारी नितिन नबीन ने कहा कि पार्टी द्वारा छत्तीसगढ़ में अगले वर्ष प्रस्तावित विधानसभा चुनाव सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के नारे के साथ लड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि आजादी के अमृत महोत्सव के तहत पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता राष्ट्र भावना को ध्यान में रखते हुए छत्तीसगढ़ के आम लोगों के साथ मिलकर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित करेगा। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रदेश की कांग्रेस सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है। श्री नबीन ने कहा कि एनडीए ने पहली बार देश में आदिवासी महिला को राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बनाया है। श्री नबीन ने कहा कि छत्तीसगढ़ में अनुसूचित जनजाति की आबादी करीब बत्तीस प्रतिशत है। इसे ध्यान में रखते हुए पार्टीगत राजनीति से ऊपर उठकर छत्तीसगढ़ के सभी विधायकों को श्रीमती द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करना चाहिए।
लोकसभा प्रवास योजना के तहत केंद्रीय राज्य मंत्री विश्वेश्वर टुडू तीन दिवसीय बस्तर प्रवास पर आज जगदलपुर पहुंचे। भाजपा जिला कार्यालय में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए केंद्रीय राज्य मंत्री ने कहा कि लोकसभा प्रवास योजना के तहत लगातार कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं से इन कार्यक्रमों में सक्रिय रूप से शामिल होने का आह्वान किया। इस मौके पर लोकसभा प्रवास योजना के प्रदेश संयोजक मोतीलाल साहू ने कहा कि देश के एक लोकसभा क्षेत्रों को इस योजना के लिए चिन्हित किया गया है। इसमें छत्तीसगढ़ का बस्तर और कोरबा संसदीय क्षेत्र भी शामिल है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि प्रदेश की मछुआ नीति को कैबिनेट की अगली बैठक में मंजूरी दी जाएगी। मछुआ नीति का प्रारूप तैयार कर लिया गया है। ये बात मुख्यमंत्री ने रायपुर में आयोजित छत्तीसगढ़ निषाद केवट समाज के नवनिर्वाचित पदाधिकारियों के शपथ ग्रहण समारोह में कही। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में मछली पालन को कृषि का दर्जा दिया गया है। इस नीति के तहत मछली पालन करने वाले लोगों को किसानों के जैसे बिना ब्याज का ऋण और बिजली शुल्क में छूट दी जा रही है। इस बीच अखिल भारतीय गोंडवाना समाज के एक प्रतिनिधिमंडल ने रायपुर में मुख्यमंत्री से भेंट कर पेसा कानून प्रस्ताव के अनुमोदन के लिए आभार जताया। इस मौके पर श्री बघेल ने कहा कि पेसा कानून लागू होने से ग्राम सभा का अधिकार बढ़ेगा। सुकमा जिले में एक इनामी माओवादी दंपत्ति ने आत्मसमर्पण किया है। इन माओवादियों पर पांच पांच लाख रूपए का इनाम घोषित था। जिले के पुलिस अधीक्षक सुनील शर्मा ने बताया कि ये माओवादी दंपत्ति छत्तीसगढ़ और ओडिशा में सक्रिय था। आत्मसमर्पित इन माओवादियों को राज्य सरकार की पुनर्वास नीति के तहत लाभ दिया जाएगा। अंबिकापुर में आज सुबह आठ बजकर दस मिनट पर दो सेकेंड तक भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। रिक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता चार दशमलव तीन मापी गई है। झटके महसूस होते ही लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। भूकंप की वजह से किसी तरह की जनहानि नहीं हुई है। अंबिकापुर के वरिष्ठ मौसम विज्ञानी एएम भट्ट ने बताया कि भूकंप का केंद्र बैकुंठपुर से पश्चिम उत्तर में सोलह किलोमीटर दूर स्थित था। श्रोताओं, आजादी के अमृत महोत्सव पर आकाशवाणी समाचार द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित की जा रही प्रश्नोत्तरी के तहत आज का प्रश्न है, मद्रास प्रेसिडेंसी में वंदे मातरम आंदोलन चलाने वाले स्वदेश मित्रन समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी? श्रोता अपने उत्तर व्हाट्सएप नंबर आठ आठ दो छह पांच चार छह दो छह दो पर या email ID Amrit Mahotsav quiz at the rate Prasar Bharati dot gov dot in पर भेज सकते हैं। इस प्रतियोगिता के लिए एक भाग्यशाली प्रतिभागी को विजेता चुना जाएगा और कल के समाचार प्रभात में उनके नाम की घोषणा की जाएगी। विजेता को ई प्रमाण पत्र और सांकेतिक पुरस्कार दिया जाएगा। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
Chhattisgarh की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल कपिलदेव पांडे को भिलाई नगर और भिलाई की अलग अलग जगहों पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। शहीद पांडे का अंतिम संस्कार सैन्य सम्मान के साथ नई दिल्ली में किया गया। अंतिम संस्कार कार्यक्रम में शहीद जवान के परिजन भी शामिल हुए। इसके बाद उनके परिजन जब माना एयरपोर्ट पहुंचे तो लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा। ये लोग शहीद के परिजनों के साथ भिलाई तक गए, जहां नेहरू नगर में पुष्पांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान जिला कलेक्टर पुष्पेन्द्र कुमार मीणा और पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अभिषेक पल्लव सहित कई अन्य वरिष्ठ अधिकारियों, जनप्रतिनिधियों और गणमान्य लोगों ने शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल को श्रद्धांजलि अर्पित की। गौरतलब है कि भिलाई के रहने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल कपिलदेव पांडे मणिपुर में कुछ दिन पहले हुए भूस्खलन में शहीद हो गए थे। सेना की गोरखा राइफल्स में तैनात लेफ्टिनेंट कर्नल कपिलदेव बीते तीन वर्षों से मणिपुर के नोनी जिले के तुपुल इलाके में पदस्थ थे। प्रदेश में पूर्व सैनिकों द्वारा गठित महासंघ का पहला अधिवेशन बिलासपुर में हुआ। इस अधिवेशन में विभिन्न सैनिक संगठनों के प्रतिनिधि शामिल हुए। ये जानकारी रायपुर में आयोजित एक प्रेसवार्ता में पूर्व सैनिक महासभा के प्रदेश अध्यक्ष महेन्द्र प्रताप ने दी। उन्होंने बताया कि राज्य के पूर्व सैनिकों के तेरह संगठनों ने मिलकर महासंघ का गठन किया है। श्री सिंह ने बताया कि महासंघ के अधिवेशन में पूर्व सैनिकों को सरकारी नौकरी में आरक्षण देने, निवास के लिए जमीन उपलब्ध कराने और रोजगार तथा स्वास्थ्य बीमा सहित अन्य सुविधाओं की ओर राज्य सरकार का ध्यान आकृष्ट करने पर विचार विमर्श किया गया। बीते दो दिनों से बस्तर संभाग सहित राज्य की कुछ अन्य जगहों पर जारी भारी बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर हैं। इससे आम जनजीवन भी प्रभावित हुआ है। सुकमा जिले में कल से लगातार हो रही बारिश के कारण नदी नालों का जलस्तर बढ़ गया है। मुकरम नाले में पानी भरने की वजह से दोरनापाल जगरगुंडा मार्ग पर आवागमन बंद हो गया है। जिला प्रशासन की टीम को मौके पर रवाना किया गया है। साथ ही लोगों से डुबान क्षेत्रों में स्थित रिहायशी इलाकों को खाली करने और उफनते नदी नालों को पार नहीं करने की अपील की गई है। पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम लिमिटेड आईआरसीटीसी लोगों को देश विदेश की हवाई यात्रा भी कराएगी। ये जानकारी आज रायपुर में हुई एक प्रेसवार्ता में आईआरसीटीसी के एरिया मैनेजर राजीव कुमार ने दी। उन्होंने बताया कि पर्यटकों को शिरडी के साथ महाराष्ट्र के दो ज्योतिर्लिंगों, कर्नाटक के मैसूर और कूर्ग गोवा तथा विदेश यात्रा में थाईलैंड के बैंकॉक पटाया की सैर कराई जाएगी। यात्रियों को कंफर्म टिकट के साथ रहने और खाने पीने की भी सुविधा दी जाएगी। श्री कुमार ने यह भी बताया कि छत्तीसगढ़ के पर्यटन स्थलों के लिए अलग अलग डेली टूर पैकेज भी लॉन्च किए जाएंगे। इसमें जंगल सफारी, चंपारण, गिरौदपुरी धाम, डोंगरगढ़ और जतमई घटारानी की यात्रा शामिल है। कोई भी व्यक्ति दर्शन यात्रा के लिए आईआरसीटीसी की वेबसाइट या मोबाइल नंबर आठ दो आठ सात नौ तीन दो दो चार दो पर फोन कर सकते हैं। राज्य के स्कूलों में कोरोना महामारी से बचाव के लिए सुरक्षित गुरूवार कार्यक्रम चलाया जा रहा है। स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम ने रायपुर से इस कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इस मौके पर डॉक्टर टेकाम ने कहा कि इस कार्यक्रम के माध्यम से बच्चों को यह सिखाया जाएगा कि किस तरह सुरक्षित व्यवहार अपनाकर अपने आप को और परिवार को सुरक्षित रखें। गौरतलब है कि सुरक्षित गुरूवार सत्रह सप्ताह का एक कार्यक्रम है, जिसमें बच्चों को कोविड महामारी से बचाव के लिए हाथ धुलाई, मास्क का सही उपयोग और टीकाकरण जैसी गतिविधियों की जानकारी दी जाएगी। छत्तीसगढ़ योग आयोग द्वारा दूरदराज के क्षेत्रों में योग सेंटर की शुरूआत कर लोगों में योग के प्रति जागरूकता पैदा करने का प्रयास किया जा रहा है। इस कड़ी में आयोग के अध्यक्ष ज्ञानेश शर्मा ने कल गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले का दौरा किया। उन्होंने योग संस्थाओं, मास्टर ट्रेनर, योगाचार्य और समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों की बैठक ली। बैठक में निर्णय लिया गया कि गौरेला के मंगली बाजार सांस्कृतिक भवन में अट्ठाईस जुलाई से योग सेंटर शुरू किया जाएगा। और अब कुछ समाचार संक्षेप में। आज विश्व जनसंख्या दिवस है। ये दिन हर वर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य दुनिया भर में आबादी से जुड़े मुद्दे पर लोगों की जागरूकता बढ़ाना है। विश्व जनसंख्या दिवस की शुरूआत उन्नीस सौ नवासी में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की संचालन परिषद ने किया था। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी ने जेईई मेन्स का परिणाम घोषित कर दिया है। वर्ष 2022 के पहले सत्र के परीक्षा परिणाम आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। प्रदेश के हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी स्कूलों में प्रतिवर्ष एकत्रित की जाने वाली क्रीड़ा शुल्क की राशि की 20 प्रतिशत राशि अब संभागीय संयुक्त संचालक शिक्षा कार्यालय में जमा होगी। पूर्व में ये राशि खेल जोन मुख्यालय में जमा करने के निर्देश दिए गए थे, जिसमें आंशिक संशोधन किया गया है। और 21वें मिस्टर और मिस राज्य स्तरीय पैरा तथा मास्टर बॉडी बिल्डिंग और स्पोर्ट्स फिजिक का आयोजन 11 सितंबर को रायपुर के पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में होगा। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। अंबिकापुर और निजामुद्दीन के बीच 14 जुलाई से शुरू होगी विशेष ट्रेन। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से करेंगे शुभारंभ। भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक आज भिलाई नगर में आयोजित की जा रही है। वरिष्ठ नेता हो रहे हैं शामिल। अंबिकापुर में आज सुबह महसूस किए गए भूकंप के हल्के झटके, किसी तरह की जनहानि की खबर नहीं। और बस्तर संभाग में भारी बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर, सुकमा के दोरनापाल जगरगुंडा मार्ग पर आवागमन प्रभावित। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।